हेलो मित्रों नमस्कार, इस्टेडी वित अम के यूटूब चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मित्रों आज किस क्लास में बात करने वाले है राजस्तान पुलीस बरती पटवार बरती से संबंदित इंडिया जी के अतिम हच्तुपुन परशनों के बारे में तो आज अपनी क्लास नमबर 2 है दोस्तों क्लास नमबर 5 पहले अपलोड हो चुकिए अगर आपने नहीं देखिए तो जाके आप देख सकते हो और दोस्तों जिन्हों ने अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं कर रहा है नीचे लाल कदर का बटन है उसे दबाकर चैनल को ज त्यारी जारी रख सकते हो क्योंकि दोस्तों वहां पर आपको दे जाती है इंडिया के टोप एजुकेटर ज्वारा भैतरीन लाइव क्लास है तो अभी अनकेड़मी डाउनलोड करके वहां पर अपनी तैयारी जारी रखिए और दोस्तों वहां पर प्लस का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों डेली अपने लाइव क्लास रती है नौब जी तो प्रशन नमबर एक का सही उत्र क्या हो जाएगा दोस्तों जी बिल्कुल ऑप्शन नमबर यहां पर सी राइट हो जाएगा कां से यूख से समंदित है हडपा सब्वेता बिल्कुल बहु बहुत बढ़िया तो ऑप्शन नमबर दोस्तों बी का दो का बी हो जाएगा सक्के कुल से समंदित थी क्यूशन नमबर तीन की तरफ चलते हैं वह सासक कौन था जिसने राज सियासन पर भेटने के लिए अपने पिता बिंदु सार की अत्या की थी यह भी इंपोरेन प्रश प्रशन आ चुका है तो भड़ा पड़ से कमेंट कर दीजिए सभी बहुत बढ़िया दोस्तों वेरी गुड जी बिल्कुल कलपना सुरेंदर अमित अंजराज बहुत बढ़िया तो तीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रों अप्शन नमबर ए यह आप राइट हो ज जी बिल्कुल फटा-फट से कमेंट कर दीजिए सभी मित्र बहुत बढ़िया दोस्तों ला जवाब आपकी सही आंसर आ रहे हैं आपर तो चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नमबर डी ए परिशेता का अंत पांस नमबर प्रशन की तरफ आगे बढ़ते हैं हर्मि पर सिमला किसे एक आ जाता है आपने पड़ा वागा दोस्तों 11 12 में थाई बार इनका नाम आया है तो बिल्कुल उप्शन नमबर सी राइट हो जाएगा ए ओ यूम इन्होंने कांग्रेस की भी स्तापना कीती दोस्तों तो कमेंट करके जल्दी बताईएगा कब कीती कांग् कीती वेरी वेरी इंपोर्टेंट है यहने बारती राष्टे कांग्रेस के अधिवेशन के अध्यक्स्ता किस ने कीती यह बताना है क्यूसर नमबर 6 में जी बिल्कुल तो लोह पूरुस हो जाएगा दोस्तों अप्सन नमबर डी सरदार वल्लभाई पटेल नहीं साथ नमब बता दीजे सभी कमेंट करके जी बिल्कुल अप्सन नमबर यहां पर एराइट हो जाएगा मित्रों परसासनिक सुदार पर विचार के लिए आया था कौन साइमन कमिशन भारत में अगला प्रशन है दोस्तों 1911 इसवी में जब राजदा नी कॉलकत्ता से दिल्ली लाए जी बिल्कुल आठ का सही आंसर आराप सभीगा तो आठ का राइट आंसर होजएगा डिलार्ड हार्डिंग और जिन्होंने अभी तक दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ने करका सब्सक्राइब कर लीजिए निमल लिकित में से किसने वाइस ओफ इंडिया नामक समचार पत् पुर्ण प्रश्ण है तो नो कब भी हो जाएगा दादा भाई नवरोजी जी से क्या कहा जाता है ओल्ड में कहा जाता है ठीक है प्रश्ण नमबर दस की बात कि जाए भारते सवतंतर संगर्स के दोरान निमल लिकित में से किसने फिरी इंडियन लीजन नामक सेना मनाई थी पिरी इंडियन लीजन नामक सेना मनाई थी किसने मनाई थी जी बिलकुल ओप्शन नमबर सी आ रहा आप सभी की तरप से राइट आंसर सुबाश्य चंद्र बोस नहीं वेरी गुर दोस्तों अगला प्रशन है आंतरिक उर्जा किसमें सिमिलित नहीं होती है ये भी इंपोर प्रशन लेकर रहा हूं तो सभी सब्जेट किसमें इंक्रूड कर रहे हैं चाहिए वो इस्ट्री हो पॉलेटिकल साइन्स हो आर्ट कल्चर हो करेंट अफेर्स हो सारे आपको यहां पर मिलने वाले हैं तो 11 गराइट आंसर हो जाएगा नाब किये उर्जा में ठीक है बारा किसमें होती है सबसे जड़ा राइट आंसर वेरी गूड सिटर किसको याद है कमें गरकर कि علर के बता है जाली यह भी प्रशन कई रजाम में बनता है दोस्तों तो वेरी गूर दोस्तों डी टू ओ भारी पानी का सूतर है यह तो दोस्तों तेरा गराय टांसर हो जाएगा ओप्सन नमबर डी विवंदक के रूप में प्रियोग के जाता है वेरी गूड प्रश्ण नमबर 14 निमन लिकित में से कौन सा रोग विसानू के कारण नहीं होता है यह ध्यान रखना है विस प्रश्ण नमबर 15 नमबर प्रश्ण नमबर डी विसानू के द्वारा निमन लिकित में से कौन सा रोग विसानू के कारण वेरी गूड दोस्तों बहुत बढ़िया जी जी बिल्कुल आप्सन नमबर बी हो जाएगा टाइलीन प्रश्ण नमबर 16 की तरफ चलते हैं निमन ल सा चन्तू है वो पटापट से बता दीजी इसका राइट आंसर जी काक्रोच मेंडक सार्क या उप्रवक्ट सभी दोस्तों 15 से 20 मिनिट में आपको यहां पर 35 प्रश्ण है जो कंप्रीट हो जाएंगे आपके तो आराम से आप आंसर देते रहें जी बिल्कुल आप्सन सब्सक्राइब कौन सा तत्व पाए जाता है तो 17 का राइट आंसर बता दीजीगा सभी बहुत बढ़िया ऑक्सिजन ऑप्सन नमबर यह आपर राइट हो जाएगा प्रश्ण नमबर 19 की दरब चलते हैं प्यारे मित्रों निमन लिकित में से कौन सी प्रवतस्त्रेणी क्यो तो इससी हो जाएगा अजन्ता ठीक है प्रश्ण नमबर 19 आ रहा है प्राइट एपिय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है जी रिवर का प्रश्ण आ गया इंपोरेंट प्रश्ण है प्राइपिय भारत की सबसे बड़ी नदी वेरी गुड़ी दोस्तों बहुत बढ़ि जो ग्यों की खेती नहीं करता है ठीक है नहीं पे ज़्यादा जोर लगाना कई बार क्या होता है कि एक्जाम में आप प्रशन को अच्छे तरीके से नहीं पड़ पाते हो और समझ लेते हो कि कौन सा राज्य ग्यों की खेती करता है ठीक है तो इस परकार ध्यान रखना बता दीजे वाई विश्व की बात की जा रही है राजस्तान में भी आपको पता होना चाहिए राजस्तान पुलिस का एक्जाम दे रहे हो तो अब रख की एटियां कहां बनाई जाती है बिल्कुल बहुत बढ़िया कमेंट करके आंसर बताना सबी को तो इसका भी हो जाएगा हजारी बाग जी बिल्कुल आंसर आचुक है मेरे बास भील वाड़ा जिल्य में बनाई जाती अब रख की एटियां ठीक है 22 नमर परशनल निमल लिकित में से किसे लोग सभा का अभी रक्सक किसे का जाता है प्यारी मित्रों 22 का तुरंट आंसर देती जी सबी तो वेरी कौन है अपने लोग्षभादेक्स कमेंड कीजिए फटापड से बहुत बढ़िया ओम बिरलाजी अभी परजेंड में लोग्षभादेक्स है और कहां से आते हैं राजस्तान के कोटा और बूंदी ध्यान रखना है दो जिले हैं कोटा और बूंदी जो संसेदी छेत्र है इनक अपना त्याग पत्र किसे संबोधित करता है उच न्यायलेका न्यायदीश अपना त्याग पत्र किसे संबोधित करता है जी बिल्कुल दोस्तों राष्ट पति को करता है ठीक है चलिए चोईश नंबर प्रशन की तरफ हम चल रहे हैं राज्य की विदान परिशत के कितने स सदेशे होते हैं जो विदान सभा द्वारा चुने जाते हैं जैसे अपने संसद के अंदर लोक सभा और राज्य सभा होती है लोक सभा प्लस राज्य सभा उसी परकार से मित्रों क्या होता है राज्य होते हैं उसमें विदान सभा और विदान परीशद होती है ठीक है तो आप को बताना है विदान परीशद में कितने चुने जाते हैं तो चोईस कब भी हो जाएगा एक बटे तीन सदेश्य प्रश्ण नमर पचीस है किसी राज्ये विदान सभा के सदेश्य की नियूंतम संक्या कितनी हो सकती है यह किसी भी राज्ये में नियूंतम जो संक्या है विदा के अंद्रोर राज्य के बीच सम्मयधानिक सक्तियों का बत्वारा किस अनुसुची में दिया गया है? कमेंड करके बताईएगा जल्दी से यह विएरी गूड विएरी गूड सहबाज दोस्तों बहुत बढ़िया तो ड दी हो जाएगा साथ भी एनुसुची में दिया गया है 27 नमर प्रशन की तरब चलते हैं One night that calls entire पुस्तके लेके कोन है दोस्तों आपको पता होना चीए राजस्तान पुलिस में कई बार पुस्तकों से समझदे भी प्रशन आते हैं तो आपको ध्यान रखना है एसी important पुस्तक है उनका writer किसने लिखी थी वो ठीक है तो 27 का write answer हो जाएगा C, चेतन भगत बहुत बड़े उपन्याशकार है ये लेकिन इस माध्यम में इंगलिस में ये भी द्यान रखना है और दोस्तों यहाँ पर जो अंधूरती राई है अरुन्दती राई इन्होंने भी लिखी थी एक पुस्तक बहुत important है वो comment करके जल्दी बताए उसका नाव ठीक है तो very good the god of small things 28 नमर प्रशन आ गया मोहिनी अट्रम नरिते का समन्द किस राज्जे से है मोहिनी अट्रम जो नरिते है दोस्तों इसका समन्द किस राज्जे से है जी तो केरल से है दोस्तों ठीक है 29 नमर प्रशन है नॉबेल पुरुषकार 2019 में किन वेक्तियों को दिया गय था यानि 2019 का नॉबेल पुरुषकार किस ने जिता था तो बिल्कुल दोस्तों वीलियम, कायलीन, पीटर, रेटकलिफ और ग्रेक सेमेंजा यानि अप्सिन नमर डी राइट हो जाएगा इसका ठीक है 30 नमर प्रशन की तरफ चलते हैं वर्श 2019 के लिए साहित्य चेत्र का नोबल पुरुषकार किसे दिया गय था यह इंपोर्टेंट प्रशन है साहित्य, सान्ती इसमें अलग-लग प्रकार के नोबल पुरुषकार दिये जाते हैं तो कमेंट कीजिए जल्दी 30 नमर का अंसर बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया चलिए, ए और बी दोनों जाएगे इन ओल का टोकाकर जुक और पिटर हेडेक ठीक है, हेडेक है 31 नमर प्रशन है कपास का प्राचिंतम साक्षे कहां से प्राप्त हुआ था वेरी गुड, जी महरगड से हुआ था दोस्तों और वेरगड कहां पर है, पाक के अंदर है ठीक है, पाकिस्तान में 32 नमर है, पूर वेदिक काल में निमन में से किस में परजातांतरिक मामलों पर विचार विमस नहीं किया जाता था 32 का जल्दी बताईएगा सभी तो बिलकुल मित्रों आप सभी की तरफ से आंसर आ रहा है, वेरी गुड, जन और जो दोस्त अभी अभी चैनल पर आई हैं, दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ जिन्होंने सस्क्राइब ने कर रहा है, नीचे लाल कलर का बटन आपको मिल जाएगा उसे दबा कर सस्क्राइब कर लीजिए और पास में गंटी का बटन है, उसमें और जो मितर BSTC की तयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी जल्द लाइव क्लासे लेकर में आ रहा हूं BSTC और PTT राजस्तान जी के स्पेसल क्लास तो तयार रहना है, बाकिया आप अगर सोसल मीडिया गुरूप में जुड़ना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे, तो वहां से आप सोसल मीडिया गुरूप से एड हो सकते हो 33 की तरफ चलते हैं, महमद गोरी द्वारा भारत पर किये गए आकर्मन में से सबसे महत्तोपुन आकर्मन कौन सा था? जल्दी बताएगे वह 33 का, जी तो डी हो जाएगा, त्राइन का जो शेगिंट यूद था, द्यूति यूद वो इंपोर्टेंट था, ठीक है? कब हो आता ये भी आपको ध्यान होना चाहिए, 1192, ठीक है? 34 नमबर है, निमन लिकित में से कौन सा यूद साल भाई की संदी के द्वारा समापत हुआ था? ये हैचम भरती में परशना है, दोस्तों देख सकते हैं, वेड मास्टर का जो पेपर हुआ था, 2018 में उसमें ये परशना है था, अब देख सकते हो कि लेवल कौन सा ये परशन होगा, आपको भी पता चल गया होगा, तो पर्थम मराटा यूद हो जाएगा, उप्सन नमबर A, 35 की तरफ चलते हैं, भारत में सिविल सेवाओं का सुत्रपात किसके द्वारा किया गया था, जो सिविल सेवाओं होती है, अपनी दोस्तों, आई एस वगर है, ठीक है, आई 25 परसन अपने कंप्लीट होते हैं, कल फिर 9 बज़े हाजिर हो जाना है सभी को, और दिन में आपको ओफलाइन वीडियो मिलते रहेंगे, तो दोस्तों फिर आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, जिन्होंने सस्क्राइब नहीं कर रहा है, जरूर सस्क्राइब कर लीजे चैन कोई सवाल हो दोस्तों, किस टोपिक पे, किस सब्जेक्ट के आप वीडियो चाहते हो, तो कमेंट बॉक्स में जरूर अपनी राय दीजिएगा, थेंक्यू, धन्यवाद